नमस्कार दोस्तों, namaste KYP यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और आज का वीडियो खास करके उन नए एलएफ के लिए है जिनका वन सेट का एग्जाम होने वाला है। जो नए नए एलएफ भर्ती हुए हैं KYP में तो उनका वन सेट का एग्जाम होगा और वन सेट के एग्जाम जो पास कर जाएंगे तो वो सेटिस्फाइड एलएफ हो जाएंगे। तो वन सेट के एग्जाम में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं उसके बारे में आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो आते हैं अगले पेज पे, तो देखते हैं आपकी KYP के वन सेट जो एग्जाम होता है उसमें तीन पेपर्स होते हैं और तीन पेपर्स के एग्जाम होते हैं। तीनों पेपर्स तीन घंटे के होते हैं और तीनों पेपर्स को मिला करके टोटल सौ नंबर का एग्जाम होता है और उसमें आपको फिफ्टी नंबर्स लाने होते हैं। तो हम सबसे पहले बताएंगे जो इसमें जो तीन पेपर्स है उसमें से पहला जो पेपर्स है वन सेट प्रोसेस पेपर्स है और दूसरा है one set proficiency English paper है, उसके बाद तीसरा है one set proficiency IT paper है। तो इसमें से सबसे लास्ट वाले जो आप देख रहे हैं प्रोफि one set proficiency IT paper, इसमें किस प्रकार के प्रश्न पूछते हैं इसके बारे में हम बता देते हैं। तो ये IT जो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मतलब जो KYP में IT subject जो पढ़ाया जाता है बच्चों के लिए उसी से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। और उसमें किस प्रकार के प्रश्न होता है तो वो होता है आपको एम एस वर्ड से, एम एस एक्सेल से, पावर पॉइंट से, उसके बाद नोटपैड, पेंट, इस तरीके से इन सारे आपके एप्लीकेशन से प्रश्न पूछे जाते हैं। अब उसमें मान लीजिए आप एम एस वर्ड से प्रश्न पूछते हैं तो किस तरीके से पूछेगा, उसमें करेगा कि कुछ वर्ड्स दिया रहेगा, बोलेगा इसको बोल्ड कीजिए, कुछ वर्ड्स दिया रहेगा बोलेगा इसको कट कीजिए, कहेगा जी नया पेज क्रिएट कीजिए, इस तरीके से उसमें से प्रश्न पूछता है। उसी तरीके से आप चलते हैं एक्सेल में तो उसमें कुछ कैलकुलेशन करने को देता है, टोटल करने को देता है, उसमें सबसे बड़ी संख्या निकालने को बोलता है और सबसे छोटी संख्या निकालने को बोलता है, उसमें रॉ क्रिएट करने को बोलता है, कॉलम क्रिएट करने को बोलता है, डिलीट करने को बोलता है। इस तरीके से उसमें प्रश्न पूछते हैं। उसी तरीके से आप पावर पॉइंट में जाते हैं तो उसमें भी नया पेज कैसे लेंगे, मतलब जो नया स्लाइड होता है कैसे लेंगे, उस पर कैसे हम कलर चढ़ाएंगे, कैसे कोई पिक्चर लेंगे, कैसे कोई फॉन्ट को लिखेंगे, कैसे हम उसमें से बोलेगा जो दो स्लाइड को डिलीट कीजिए तो उस तरीके से डिलीट करेंगे। तो ये तीनों जो है आपके एप्लीकेशन और नोटपैड एप्लीकेशन होता है, इसी एप्लीकेशन से प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं। तो अगर आप IT का जो KYP में IT जो सब्जेक्ट होता है उसको पढ़ाए हैं तो आपको ये सारे प्रश्न बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी और आप आराम से बना लेंगे। उसके बाद आता है लास्ट जो फर्स्ट में होता है आपका जो वन सेट प्रोसेस पेपर, इसमें प्रश्न जो पूछे जाते हैं KYP से, संपूर्ण KYP से संबंधित पूछे जाते हैं। इसमें होता है कि बच्चे को कितना दिन उपस्थिति देना होता है उसको हॉल जो टिकट जनरेट होने के लिए, मतलब जो हॉल टिकट जनरेट होता है तभी बच्चे एग्जाम में बैठ पाता है। तो उनको जो टोटल तीन मंथ्स का कोर्स होता है तो उसमें मिनिमम कितने दिन उनको प्रेजेंट होना होता है, उसके बाद मिनिमम उनको टोटल कितने सेशन कंप्लीट करेंगे तब वो उनका हॉल टिकट जनरेट होगा और वो एग्जाम में बैठेंगे। उसके बाद इसमें पूछता है कि मान लीजिए दो सेशन कंप्लीट कर लिए हैं, तीसरे सेशन में कंप्लीट नहीं कर पाए हैं तो क्या उनका हॉल टिकट जनरेट हो पाएगा। उसके बाद इसमें पूछता है जी मान लीजिए तीनों सेशन में मान लीजिए सोलह, बत्तीस और अड़तालीस सेशन कंप्लीट करना होता है, उसके बाद मार्क्स कम से कम उनको छत्तीस छत्तीस मार्क्स लाना होता है तब उनका हॉल टिकट जनरेट होता है। उसके बाद आप क्लिकर चैलेंज में उनको साढ़े आठ नंबर लाना होता है तब उनका हॉल टिकट जनरेट होता है। तो इस तरीके से इससे संबंधित प्रश्न पूछता है। उसके बाद ये पूछता है जी KYP स्टार्टअप कब हुआ था, KYP में एल एफ का पद क्या होता है और उसमें लर्नर को लर्नर को कितना मार्क्स, फाइनल मार्क्स जो होता है, मतलब फाइनल जो एग्जाम होता है उसमें कितना मार्क्स लाना होता है तो पास होता है। इस तरीके से ये पूछता है। उसके बाद उसमें और सारा प्रश्न, मतलब पूरे संपूर्ण KYP के जितने भी सब्जेक्ट है वो सारे चीज़ से पूछता है। इसमें रहता है थर्ड नंबर जो आपका है ऑनसेट प्रोफिशिएंसी इंग्लिश पेपर, तो इसमें देखिए ये थोड़ा कठिन होता है, ये जो कठिन होता है सबसे कठिन यही होता है इस एग्जाम में, ऑन सेट एग्जाम में। और इसमें इंग्लिश से संबंधित पूछा जाता है, इंग्लिश में ही पूछा जाता है। उसके बाद ये जो ग्रामर से संबंधित पूछा जाता है। तो सबसे इसमें बोला जाए तो सबसे भारी जो होता है वह सब्जेक्ट आपका इंग्लिश का होता है, इंग्लिश का पेपर भारी होता है और इसमें थोड़ा दिक्कत होता है। इसका निकाल लेंगे तो समझ लीजिए तीनों का आप निकाल लेंगे। तो इसमें इसी तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। आशा है कि आप समझ गए होंगे, क्योंकि इस वीडियो में संपूर्ण प्रश्न को बताना संभव नहीं है और संपूर्ण प्रश्न मेरे पास अवेलेबल नहीं है। मैंने अपने अनुभव के अनुसार बता रहे हैं, क्योंकि मैंने पाँच एग्जाम दे चुके हैं वन सेट का, पाँच छः ऐसा ही लगभग एग्जाम दिए हैं, क्योंकि स्टार्टअप जब से KYP हुआ था तब से हम काम कर रहे हैं और फिलहाल KYP छोड़ दिए हैं। तो ये सारे एग्जाम देने के बाद ये पूरा अनुभव होता है, ये इस तरीक़ा से प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें एक और बता दूं कि जो वन सेट प्रोसेस पेपर है इसमें ये भी पूछता है takeachallenge कितने ग्रीन takeachallenge चैलेंज होता है, कितना रेड takeachallenge होता है, इस तरीके से सारे प्रश्न इसमें पूछता है। तो ये सारे चीज़ अगर आप पढ़ाए होंगे तो ये दो सब्जेक्ट तो निकाल लेंगे, वन सेट प्रोसेस पेपर और वन सेट प्रोफिशिएंसी IT जो पेपर होता है, थोड़ा one set proficiency English paper है, इसी में थोड़ा दिक्कत होगा। तो इस तरीके से आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।